हेलो फ्रेंड्स तो इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं स्पॉट काउंसलिंग जो कि MMMUT Gorakhpur में चलने वाला है और ये BTech first year students के लिए है। तो बात करें रजिस्ट्रेशन डेट की तो रजिस्ट्रेशन डेट आपका है six November twenty twenty two seven P M to ten November twenty twenty two eleven A M. और बात करें डिस्प्ले ऑफ वैकेंट सीट तो नाइन नवंबर को आपको तीन बजे आपको पता चल जाएगा कितने सीटें खाली हैं किस ब्रांच में। और बात करें स्पॉट काउंसलिंग की तो स्पॉट काउंसलिंग की डेट आपको ten November twenty twenty two ten A M है। और आप वेबसाइट पे जाके रजिस्ट्रेशन कर सकते हैं। और आइए बात करते हैं कौन कौन एलिजिबल है। तो जो कैंडिडेट्स पहले ऑनलाइन काउंसलिंग के लिए अप्लाई किए थे, लेकिन उनका किसी भी राउंड में अभी तक कोई नाम नहीं आया या फिर कोई ब्रांच अलॉट नहीं हुई है तो उन्हें अपने पोर्टल पे जाना है और उन्हें स्पॉट काउंसलिंग के लिए यस कर देना है और उन्हें पेमेंट करने की कोई ज़रूरत नहीं है। आइए अब बात करते हैं जो स्टूडेंट ने काउंसलिंग के लिए अप्लाई नहीं किया था, जो न्यू कैंडिडेट्स हैं, तो उन्हें वेबसाइट पे जाना है और रजिस्ट्रेशन करना है और उन्हें टू थाउजेंड रुपी उन्हें पे करना है, तब वो काउंसलिंग में, स्पॉट काउंसलिंग में अप्लाई कर सकते हैं। और बात करते हैं आपको आपको कॉलेज में टेन नवंबर को जाना है और आपको मल्टीपर्पज़ हॉल जो कि कॉलेज में है वहाँ पे आपको दस बजे तक पहुँच जाना है। टेन ए एम तक आपको मल्टीपर्पज़ हॉल में आपको पहुँच जाना है, या थोड़ा बहुत लेट भी हो जाए तब भी कोई बात नहीं है। और बात करें Documents की, तो Documents के रिगार्डिंग ऑलरेडी मैंने एक वीडियो अपलोड किया था जो कि डिस्क्रिप्शन में है, आप वहां से जाके देख सकते हैं। और बात करें पेमेंट्स की, तो पेमेंट के लिए आपको स्पॉट काउंसलिंग से में आने से पहले आपको डीडी डीडी बनवाना होगा, डिमांड ड्राफ्ट आपको बनवाना होगा। और बात करें डिमांड ड्राफ्ट कितने की होगी, तो आपको अगर हॉस्टल लेना है तो one lakh fifteen thousand six hundred की होगी और for non hostelers ninety one thousand three hundred. और डीडी किस नाम से बनवाना है तो आप देख सकते हैं MMUT admission cell के नाम से आपको डीडी बनवाना है।
तो ऐसे ही कॉलेज से रिलेटेड डाउट्स के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और डिस्क्रिप्शन में Telegram लिंक है उसे ज्वाइन करें और जो भी डाउट्स हो कमेंट करके हमें बताएं।